इसका मतलब रतना कर से नहीं ने आश्रम के लिए चगह दिया और लोगों की सहायता भीकी बहुत अच्छा इंसाने वो है न ऐसा कुछ भी नहीं है साब वो लोगों की भलाई तो करता है लेकिन कभी-कभी आश्रम भी जाय करता था उसका वहाँ जाना ही सारी समस्या की दिखिए आप सब लोग तो जानते ही हैं आज खुशी मराने का दिन है हमारे मालिक हम सब के लिए मिठाई लाई है जो बांटेंगे सही कहां यह यह लोग अंदर लेकर जाओ ठीक हां ले जाओ आजाओ बेटा आजाओ ले लो ना श्री देवी अभी अभी एडमिशन हुआ है एक हाथसे में अपने परिवार खो चुकी है स्वीट कर आओ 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 सब आओ कालिद काहा है मैंने पुछा खालिद का है यह लेजे पानी सर्ट सर्ट गोरी तुमारे एक जवाब से कई और सवालों की जवाब मिलेंगे बोलो तुम्हें बताने पड़ेगा सर्ट खालिद का है आने पुछा खालिद का है मेडचन मेडचन दीदी इच्छा है हाँ यह लो जाए यह लो जाए खेती में जो सबजी आती है उसकी फसल काटकर यह खालिद डेलेवरी देने जाता है साथ वयन उसी की है क्या हाँ वयन उसकी खुद की है साथ में तुम रतना कर सिनें के पास कब से काम कर रहे*** वो क्या है सर, असल मैं देखा जातो, इस रतनाकर से नहीं के पिता के टाइम से ही उनका सारा हिसाब किताब हमारा ही परिवार देखता है, मेरे पिता जी आखरी समय तक उसका हिसाब किताब देखते थे, अब मैं देखता हूँ नमस्कार, सब लोग आचुके हैं मैं राहुल, आज क्या मिला है, आज तो कुछ भी नहीं मिला, बस दो खरगोश, और एक डुकर, बस इतना है इनकी किस्मत में मौत है, मैं जो बोल रहा हूँ, तुझे समझ नहीं हा रहा है क्या, इदर आरे बड़े बाबु अज पंचाथ में है, हलो, मा आली कभी बीजिय है, रखो हमने कहा ना पंचाथ नहीं होगी, लेकिन मैं डेर मेहीने से इंतिसार करता हूँ अरे तुझे समय जा था पंचायत कभी नहीं होगी, तुने इसको समझाय नहीं क्या? नमस्ते, नमस्ते स्वार, वो क्या है ना, हमारी जमीन के बगल में फॉरस्ट की जमीन भी मिली विये, ऐसा विलेज आफिसर का कहना है, तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, आप उसे खरीद लीजिए, ठीक है, खरीद लेगे, वहां तो डुकर भी पलट कर नहीं देखेंगे, सुधाकर, अपने नौकरों को ले जाओ, और कल सही काम शुरू कर दो, हाँ, ठीक है, तुम ज़रा धेयान रखेंगे, मालकिन, हाँ, सारा तुम, हाँ, मैंना अभी मंदिर जाकर आई, मालिक और बेटे के लिए, मैंने मननत भी मांगी, ये प्रशाद मैं आप लोगों के ल ये लो, इससे रख लो, इसकी क्या जरूर थी, कोई बात नहीं, आप कितनी समझदार है, मालकिन, ये लिजिए, चाचा, फुष्टो हो ना, हाँ, बेटा, ए, वो फोटो कीच रहा है, तुझे दिखाई नहीं दे रहा है, उदर जाके खड़ाओ, आप इदर आदेए, ये सुनो राहूल, आजाओ, आजाओ, नमस्कार, नमस्ते, नमस्ते सर, नमस्ते, एक नय पुली स्टेशन के उद्गाटन के लिए, आपको आमंतरित करने के लिए आया हुँ मैं, तोलतार एको शाम को चार बजे, आप आ जाहिएगा, मंतरी जी भी आ रहे है, अच्छा, मंतरी का नहीं ले रही हो, मुझे कपड़े नहीं चाहिए, क्या हो, मैं मालिक से कुछ बात करनी के लिए आई हूँ, क्या बात है, है, क्या बात है, बताओ, बारिश के वज़े से घर के चछट टूड गई, वो बनाने के लिए मुझे आपकी मदद की जरूरत है मालिक, करेंगे अच्छी तरह मदद करेंगे समझ गया ना जी वह लुक्ष चाय क्यों नहीं पीरिंग इस वक्त मैं चाय नहीं पिती मैडम तो फिर बताओ सच कहूं तो अनात बच्चों की हमेशा मदद करने वाली का नाम है गौरी और एक बार वेडमपटी गाओं में जब बाड आई थी उसमें पूरी बस्ती डूब गई थी मैडम उसका तो पूरा परिवार उसी में उजड़ गया जिस दिन ये हाथसा हुआ उस दिन कहीं वो बा अच्छे से उनकी देखभाल भी किया करती थी गौरी के लिए श्रीदेवी उसकी बेटी जैसी थी श्रीदेवी अब तुम दस्वी में पढ़ रही हो तुम्हें अच्छे से पढ़ाई करनी होगी तब ही अच्छी नौकरी मिलेगी इसका मतलब रतना कर से नहीं ने आश्रम के लिए चगह दिया और लोगों की साहेता भी की बहुत अच्छा इंसानी वह है न ऐसा कुछ भी नहीं है साब वो लोगों की भलाई तो करता है लेकिन कभी-कभी आश्रम भी जाय करता था उसका वहां जाना ही सारी समस्या की जड दिखिए आप सब लोग तो जानते ही हैं आज खुशी मराने का दिन है हमारे मालिक हम सब किन मिठाई लाई है जो बांटेंगे सही कहां यह लो अंदर लेकर जाओ यह ले जाओ आजो बेटा आजाओ ले लो ना श्री देवी अभी अभी एडमिशन हुआ है एक हाथसे में अपने परिवार खो चुकी है यह स्वीट कर आओ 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 सब आओ अरे कहां गए थे तुम दोनों हम लोग अंठरे चर्ज गए थे मालिक जी काफी दिनों से बोल ले थी कि मा के नाम पर पूजा करनी है इस बार करा ही दिया जितने पैसे खर्च हुए है मुझे बता देना नहीं नहीं उसकी क्या जरूत है यह लो इसमें क्या है लड़ू है हाँ चलो अब अंदर चलते हैं अरे सारे खुद मत खाले ना मेरे लिए भी ठीक है रख दूंगे अधिक है वह सब मैंनेश हो जाएगा सुनो आप लोगों को जो भी जरूरत हो आप सुधाकर को बता सकते हो अरे भूलो इन सब हो जागा हाँ ठीक है चिंता की कोई बात नहीं है यह कौन है जो यहां ऐसे अकड़के खड़ा है अकड़ू ही है ऐसा ही सुना है आप आये ना बैठी चलिए ना कि तुम्हारे कहने के मताबिक सेनई काफी अच्छा इंसान था है ना ऐसा भी बोल सकते हैं लेकिन अरे थोड़ा उदर जाओ पानी के बीच पे जाना पड़ेगा जाओ जल्दी अरे जल्दी आओ यहां पर छू लिखा है ना क्या हो रहा है साथ यहां वे वह तो पहले ही हो चुका था अब यहां पी क्या हो रहा है ज़र्वे अरे दिखो आप लोगों को जो चाहिए वह से इन्हें जो चाहिए हॉस्पिटल स्कूल वो सब सरकार देगी कभी ये सेनई सरकार नहीं बन सकता है सही का ना ओफिसर साइन करवा दो कोई साइन नहीं करेगा इसे रोकने वाला तुकर होता है भी तो यहां का नागरी खुम है हम लोग सब समझ गये हमें जो देना होगा सरकार देगी अरे लक्ष्मी तुम्हारी च्छत के बारे में मैंने मालिक को बताया मुझे च्छत की जरूरत नहीं वो अच्छे काम करता है यह तो ठीक है लेकिन वो आदमी सही नहीं है वो जो कर रहा है उसके पीछे कोई वजये पापी लोग अपने पाप को धोने के लिए इस तरह का काम जरूर करते हैं कि अपने पाप दोने के लिए क्या क्या करना पड़ता है कैसा जमाना आगया देखो खालिद भले ही रतना कर से नहीं गलत है लेकिन हमें क्या करना है उससे जो भी करना है उसे करने दो लोगों का फाइदा होता है तो होने दो बख्वास कर रहे हैं अरे वह तुम बनाओ ना डालो ना थोड़ा यह ना सर सर में उसको ट्रेक कर रहा हूं सर हां ओके कीप ट्रेकिंग हिम ओके सर ज़रूरत पड़ी तो फिर से बोला सकता हूं अभी कुछ सवालों के जवाब बाकी है सुनो भाई सुबह सुबह समुंदर में लहर ज्यादा है क्या अरे बहुत बढ़ी है लहर है सुबह की बात ही कुछ और है चलो शुरू करो तुम चलो पूजा करो मैं गाड़ी पाक करके आगा अरे हां सारे सेटिंग हो चुकी है आज आईए अरे यहीं कहीं होगी तुम अरे श्री देवी कहीं दिखाई नहीं दे रही अरे यहीं कहीं होगी कहां जाएगी वो मुझे तो कहीं नहीं दिख रही ठीक है चलो गाड़ी में एक मिलेट आथीं श्री देवी श्री देवी बेटी श्री देवी, श्री देवी, मैं श्री देवी, आजा, आजा, आओ, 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 या हुआ, आजा, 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 कुछ नहीं होगा, आजा, आजा, कुछ नहीं होगा, आजा, कुछ नहीं होगा, मेरी बात सुनो, मेरी बात मान लो, नहीं, कुछ नहीं होगा, कि शर्डबार, मुझे रहाँ, शोर। शोर। शर्डबार, मुझे बढ़ीक, शित्टियाँ.. शोर। जोह दिने दिना.. शोई बचाओ.. शोई है.. भो तो ठीक है तो.. मैं कॉल कर तो.. शोर। कर दो! कर दो! जतियो! कर देंगे chciaम हो लिछान लिगलोग्स for कर दो लो वै जो कर देंगे लि मैं हो दो लो दोदा हो अ कर देंगे हो रो— कर देंगी हो लो, चे लो जो हुआ kole शराउ KCo डू कर दो जल्दी करो देरी हो रही है अरे बंद तो करने दो लो आग है यह भी अच्छे समय पर आये है अचानक इस समय खाल जित कोई बात है क्या दरसल वो रतनाकर से नहीं ने शीरी देवी से जबरदस्ती की तभी गोरी के हाथ में कंदी ला गया जिसे उसने उसके सिर पर मार दिया क्या क्या लगता है वो मर चुका है देखो भाई इसे हम यहां छोड़ कर जा रहे है इसका ध्यान रखना भाई देखो बीटी अगर कभी पुलिस यहां आती है और तुम से कुछ पूच्टाच करती है तो कुछ बताना बात है हम जल्दी तुम्हें लेने आएंगे मञ amplified पूच्टाच कर इसका साइफा प्राओ तुम्हें आते है वेलएally अभाई झता है धुपच्टा जयां तुम्हें तुम्हें आताऊ tentar जोग जाए मुझम्हें झाल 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 झाल! याय या याय याई यदुड़ को बार। याया यह ना जरू मत गोरी हम कहां जा रहे हैं अब उन क्या कह रहेंगे कुछ रास्ता निकले गाई सब कुछ ठीक होने दो फिर हम यहां से कहीं दूर चले जाएंगे हॉसला रखो अगर मैं अदलत बोल रहा हूं तो आप इससे पूछ लो और फनेज में दिन रात यही काम करता है हाँ सर जब यह घटना होई तुम कहां थे सर मैं तो गाउं के बाहर जो मंदिर है न वहां मेला लगा हुआ था तो मैं उसी मेले में था सर खालिद कहां है मुझे नहीं पता सर और गौरी उसका भी नहीं पता तुम लोग जाकर अंदर देखे खीक है सर तुम कहां काम करती हो यहां बगल के गाउं में कोई नहीं है सर पूछ ताज के लिए जब भी बुलाया जाये आज आना समझी हुआ पूआ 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 कर दो कर दो कर दो बहुत बड़ा समा सिर्ख बन गया ना छोड़ी है खालिद कहां है मैं कुछ नहीं जानता देख मुझे पता है तुझे मालूम में वो कहां है सुबह होने से पहले मुझे पता चल जाना चाहिए कि वो कहां है सुनो इस पर जारा नाज़र रखो चलते हैं मेरे साथ रहने लगा मेरा बेटा जिस दिन जाने वाला था उसी दिन वो एक गाड़ी से टकरा गया यह एक इत्तिफाक था और मेरा बेटा उसी वाड में था उस दिन उसे बचाने के लिए खालिद नहीं मेरा साथ दिया था वो सब रहने दो खालिद को बुला वैसे तुम सरकार के खिलाब जूठी गवाही का अंजान जानते हो ना क्या बोल रहो साथ नहीं समझे खिलाफ ही सही पर सरकारी मामला हो या सामाजिक मुद्द अगर जरूत है तो हम आवाज उठाएंगे खाली हाथ बैठकर ये जिन्दगी नहीं जिये साब ये जो खेल है इसमें अगर हमें किसी का सामना भी करना पड़े ना तो हम उसके लिए पूरी तरह तैयार है क्या बोलो कि क्या यही देशभक्ति है हां बताओ कि सच बताओ क्या हुआ था कि मैं खालिद और गौरी को लेकर थोड़ी दूर पर अपने विरादरी वालों के घर ले गया था कि उसको ड्राइविंग के काम पर भी लगा और खालिद ने वहां काम भी किया उन्हें ठहरने के लिए एक घर का इंतिजाम भी करके दिया और वहीं पर गौरी गर्वती हुई और फिर वहां पर उन्हें बच्ची हुई कि यह तो पाकी इसा पताओ मालिक हमारे सारे ट्रकों को पुलीस चेक कर रही है कहां पर चेक पोस्ट पे कमल ने फोन करके बताया था तुम अपनी गाड़ी निकालो गाड़ी निकालो बड़ी तेज चला ना जी मुझा देखो खालिद इतने दुनों बाद भी पुलीस हमारे पीछे लगी है इसका मतलब पुलीस के हाथ में कोई तो सुराग जरूर लगा है कुछ दिनों तक समकी भलाई इसी में है के जगे बदल लो पर मैं गौरी को अकेला छोड़ कर इस सब का मेरे पास एक रास्ता है बाबना गाउं में एक छोटा सा घर मैं ढूंड रहा था जब नीलंबा थी तब मैंने खरीद दिया था तो में वहां ढूंडते वे कोई नहीं पहुंच पाएगा फिर भी मेरे बिना वह बच्ची को अकेले लेकर कैसरेगी वहां मेरा एक खास आद्मी है जो पहले आर्मी में था उसी के कार खाने में गोरी के काम का इंतजाम हो जाएगा क्या बोलते हो कि ज्यादा सोचने की जरौत नहीं है निकलते हैं जाओ अपना सावान बांद लो जाओ और चलो हालो हां साइमान मैं बोल रहा हूं हम लोग रास्ते में हैं लेट भी होए तो भी तुम हम से आके मिलना हां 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 ओट वाले से बात की ना हां हां साइमन जी मालिक किसी को बुला के इस जाए कि सफाई तो करवाओ ठीक है आजाओ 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 खोरी मैंने जो बोला याद है ना अगर कोई पूछे तो कहना पती मुंबई रहता है यहां मैंने सबको यहीं बोलके रखा है अब हमें चलना चाहिए चलो गोरी डरना मत बस कुछी दिनों की बात है सब ठीक हो जाएगा चिंता मत करो यह लो कुछ पैसे रख लो जरूर पढ़ने पर कॉंट्राइट करना है जाएब करना है जाएब करना है झाल चाल को जो जाएब पर कॉंट्राइब क्पुछ पर तो वो नाव से रवाना तो हो गया था लेकिन बाद में पता चला कि वो पानी में डूब गया अफसोस है हुआ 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 है इस बात को बहुत दिन हो चुके हैं आप जो जगा बता रहें लेटन बुलन गाउं में हैं खारी जमीन है उसका सर्वे नंबर है हैं एक सोचब्वीस वार सोला उस मासन नायर की बेटी है और दामोदर नाम के आदनी की बीवी लीला उम्र सत्तावन बाकी कुल मिला कर इनके ही नाम पर है वो जगह जो आप बता रही हैं बाद में पेपर में कोई बदलाव तो नहीं हुआ ना नहीं नहीं जल्से जल्द उस आप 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 नहीं है बद्वांड आप ही खड़ाओ दो से अलो मिले सिखावे खा़ल की सम आप हाँ थॉआ और व्हुआ आप है वो यह की जल्रश कोई सब्सक्रावर इसल्टे से अलगे की आ साथ सब्सक्रा शों सब्सक्राओ प्ला यह भंड़ ने ट उले दुआ निया वो कारखाने तुम ही चलाते हैं उसका फौजी से क्या रिष्टा है फौजी भी महीं हूं सर मैं कुछ साल फौज बे था इसलिए यहां के लोग मुझे आर्मी नाम से बुलाते हैं सर इसी गाउं में मेरा घर है रिटायर होने के बाद मैं कारखाना चलाने लगा अब तो तीन में औरते भी काम पर लग गई उनकी लड़की भी हैं मेरी बात सुनो हां सर तुमसे जो सवाल कर रहे हैं बस उतना ही जवाब दो ओ अच्छा यह बताओ कि गौरी तुम्हारे पास कबसे काम कर रही है गौरी हमारे कारखाने में यह सुनो उसे तीन साल हो गए है यह पता है अब इस रिटर्न आया भी नहीं था उस समय मैंने अपने कारखाने को चलाने के लिए दूसरे को दिया हुआ था पहले वो मेरे भाई रभी के पास काम करती थी रभी का कपड़े सिलाई का कारखाना था लेकिन बाद में किसी कारण से वह कारखाना बंद हो गया वापस आने चार लूह दी 《हर दिन कुछ अलग ही बोलते हैं परिशान कर दिया है कभी ये पेपर ले आओ पश्यों कर chuck लिए इतने सारे सवाल बाप रे हम जैसे लुगों को कौन लोन देगा ऐसे लोगों को लोन मिलता है जो उन को चुना लगा कर भाग जाते हैं सही कहा कल के अकपा में लिखा था एक आदमी तीन हजार करोड लोन लेके भाग गया तीन हजार करोड जाची जरह इसे संभाले ना मुझे जरह काम है मैं निप्टा कर आती हूं बेटा कोई कवीता आती है आती है तो सुनाओ अरे उसके हाथ से रस्ती तो लो अरे गौरी बीटिया कहां है वहाँ चाची के पास छोड़कर आई है कहां अच्छा वैसे तुम रहती कहां हो बगल में जो बसती है न वहीं पर देखो हम हाँसे इसे कैसे घुमाते हैं सीख लो तुमें वह इस पर ही काम करना है गौरी तुम बहुत जल्दी सीख जाओगी हाँ आराम से चला नहां हां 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 यह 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 लद्दाख लद्दाख बोलते हैं उसके बारे में तुम्हें कुछ पता है अधी रात का वक्त था मैं अपने बचपन के दोस्त से मिलकर आ रहा था तो रास्ते में अरे तुम्हें क्या लगता है जब मैं इस वक्त इतना सुन्दर दिखता हूं तो पहले कैसा दिखता हूंगा खुद भी सोच लिया करो सुनो हमारे आर्मी के ग्रूप का एक नाम भी क्या था अरे राजकपूर ग्रूप राजकपूर के फिल्म बहुत देखते थे क्या अरे मालती सब खाना खत्म हो गया क्या हां मालिक बाकी कहानी में रात को दो पैग मारने के बाद विस्तार से बताऊंगा गोरी अभी नहीं आई है वैसे तुम्हारे पती मुंबई में है ना वहां वह करता क्या है भलकी दुकान है फिर वह बांद्रा में होगा बांद्रा में मुझे वहां की हर जगे के बारे में अच्छी तरह से पता है मामा को गाना का कर सुनाओ कि अरे क्या कर रहे हो सामान ठीक से रखो हां मामा नहीं है अता अभी अ दादा अथा और जोटेना में दिखता भी वशा ही है सर अब मैं आपको खुल कर बताता मैं बांगुड मिलिटरी कैम्प में था वह क्या है ना साहब पहले में कैम्प के सामने मचली मटन घी में अच्छी तरह पकाकर होटल चलाता था मेरा खाना एक मिलिटरी वाले को बहुत अच्छा लगा और वो मेजर के पास ले जाकर मुझे कुक बना दिया इसके साथ में एक और आदमी था ना हाँ उमेश बलाओ से ओके सर तुम कम्यूनिस्ट हो क्या अरे नहीं सर आप बोलोगे तुम मैं बन जाओंगा है सुनो है साथ बुला रहें अंदर चलो जी चलता हूं नमस्ते चलो वहां खड़े हो जाओ तुम्हारा ही नाम उमेश है क्या जी मैडम इस आदमी को तुम कब से जानते हो इसके साथ तुम्हारा रिष्टा क्या है पात साल सिन के साथ काम कर रहा हूं मैं एक दम कि अपने भाई की तरह प्यार करते हैं लेकिन औरतों को देखती थोड़ा मैंने इनको बहुत समझाया लेकिन आदत से मजबूर है यह मैंने कहा कि सारा स्टाफ शादिश होता है लेकिन जपट्टा बार्दा चोड़ती नहीं है अरे जो पूछा जाए सिर्फ उसी का जवा विमला वैशाली सारे नाम वी से ही शुरूर है सर वी फॉर विक्ट्री है ना सर अरे साप वी से कोई मतलब नहीं है एटू जेट कोई बी चलेगी बहुत हो नहीं चाहिए तुम बाहर तो मिल चाय पिलाएंगे क्या हाँ और कोई बात तो नहीं है कंट्रोल रूम में इंफर्म कर दो हाँ हाँ होटल वाले मेजर तुम जो सर अब भी बुलाओं तो जब भी बुलाएंगे मैं आऊंगा सर साब में भी निकलू हुम इसे देखिए इस आदमी को जानते हैं क्या जमानत पर बाहर आया पर अभी तक दिखा नहीं बहुत बड़ा अपरादी है ये मुझे इसके बारे में सारी डिटेल्स आईए सर जो भी पैरूल पर जाते हैं वो लोग हर हाल में हाजरी लगाने जरूर आते हैं कुछ लोग जेल लौट आते हैं और कुछ भाग जाते हैं कुछ आत्मत्या कर लेते हैं खालिद की तहकीकात की तो पता चला कि जिसके खून का इल्जाम उस पर है वो वेराट गाओं का कोई बहुती बुरा और जलाद आदमी था उसके खून का बदला लेने के लिए उस आदमी का बेटा भी खालिद का इंतजार कर रहा था फिर खालिद के बारे में मुझे जब पता चला कि जिसने उसका नाम पैरोल के लिए रिकमंड किया था उनका नाम था रामानुज बहुत बड़े वकील हैं सुप्रीम कोर्ट से लेकर अपने शेशन कोर्ट तक जो भी बड़े-बड़े केस आते हैं उन्हें हेंडल वही करते हैं रामानुज सर खालिद के पैरोल की पिटीशन विद्यनन रामानुज नहीं दी थी कुछ तो गड़बड है ऐसा मुझे लगा था जब मैंने इस बारे में पता किया तो पता चला कि राहुल से नहीं ने उसे मारने के लिए छुड़ाया यह सब मेरा अनुमान ही है वैसे कुछ भी हो खालिद आत्मत्या नहीं करेगा यह यकीन है मुझे यहां साइन करतो कि लिए बड़त। दने वासा झाल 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 कि एनकासी से निकल कर जब मैं यात्रा पर गया था तो अख़वार में कुछ शब्द और छोटा सा फोटो देखा जो लोग परोल पर बाहर आते उनके नाम की लिस्ट उस अख़वार में चपती है मैं वाँ फॉरण पहुँच गया था लेकिन उससे पहले मामला हाथ से पूरी तरह निकल गया सोचा ये वो नहीं होगा लेकिन उसके लावार कौन हो सकता था कि अगरी तुम और तुम्हारी बच्ची जब तक जाये यहां रह सकते हों वो मेरे अपने खूंग जैसा था एक सगे भाई की तरह था मेरे लिए किसी चीज की जरुद हो तो मुझे याद कर लेना इस बच्ची को लेकर अब अकेले ही जीना है ना इसके बारे में किसी को बताना मात वक्त सभी के लिए अपने अलग अलग फैसले सुनाता है पर एक बात है उसके नाम मिलने से हम सब बच गए हैं अबेटी अबेटी मैंसे देखकर भी जवाब नहीं दिया तू क्या देख आओ इस साल तो तुम्हारे पती बॉंबे से आ रहे हैं ना मेरे पिताची आएंगे अच्छा आएंगे अब सुनो गौरी तुम्हें भी हम लोग रोज के जमा भत्ते में शामिल कर रहे हैं नहीं मुझसे नहीं होगा अरे तुम्हारी पगार में से सिर्फ पचास रुपे ही तो जमा करने हैं जरूरत पढ़ने पैसे काम आते हैं अगर किसी का उधार हुआ तो भी चुका सकते है मेरी बात मानो तुम हो गया जारी जल्दी आकर पगार ले लो जाकर पैसा ले लो यहां पर हां उन्होंने जो भी कहा वो सही है कभी कभी इसी तरह जमा किये हुए पैसे काम आ जाते मुझे इसका तजरूरबा है वैसे मुझे पेंशन मिलती है इसलिए मैं यह सब नहीं करत जब तक मैं आपके साथ रहूँगा जब तक मैं मिलिटरी में काम करता था हर रोज बीना पानी मिलाय रम गड़ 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 करके पीता था ना तो मेरी जीव कभी लड़ खड़ाती थी और नहीं कभी पैर लड़ खड़ाती थे उसके बाद मैं कच्छा अंड़ा जी मेरी तरफ आ रहे हैं और मैं उन्हें एक ही बार में उड़ा दूगा अब मुझे एक असिस्टंट रखना पड़ेगा वो किस लिए आपको घर पोचाने के लिए क्या बोलता है वो रहेगा तो पूरी बोतल पिऊंगा पीने के बाद ना जूमूंगा ना हिलूंगा एक अब देखो फालतू बात करता है असली गुली देखने तो फटके हाथ में आ जाएगी कि पूनम का बहे मा इस महीने के आखिर में इस बार तो पीता जी आएंगे ना शायद आएंगे बेटा हमारा कोई अपना नहीं है क्या हम दोनों को चाहने वाला कोई नहीं है मतलब मेरा मतलब जो हम दोनों की फिक्र करें हमारे बारे में सोचे वह तो भगवान के पास चला गया इसलिए अब सोचा रात बहुत हो गई है पिता जी कैसे आएंगे पिता जी कैसे आएंगे बोलो ना पिता जी ना अपनी जो पुरानी गाड़ी है ना उसे लेकर यहां पर आएंगे और एक ना एक दिन तुम है अपने साथ ले जाएंगे अब चलो जली से सोचाओ आखे बंद करो बहुत देर हो गई है कि बुम हैंगे है वैपट करो खो जो और but theter of the बुम है चाएंगे हैंगे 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 और but Professor मा मा पिताजी आगे क्या पिताजी आगे पिताजी कहां वो पानी में तैर के आए है चले रहा मा चले ना चल्दी पिताजी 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 अरे तुछुप करना पिताजी पिताजी को बुला ना चुप रहे ना बेटा मा पिताजी को बुला ना उनको पानी पिताजी इससे पहुच लेजे मैं आपको याद नहीं हो गया मैं आपकी बेटी पार रहा हूं पिताजी आपको दर्द हो रहा है पारो बेटी हा मामा जी कौन है आप और यहां किसलिए आए हैं गब्राइए मत् कि चलने लाइक हो जाओंगा तो यहां से चला जाओंगा कि मड़ी मामा बोलो बेटी मेरी पिताजी आगे मुंबर से कब आएं आज सुभा आए हैं क्या लेकर आएं तुम्हारे लिए कि ठीक है बात मैं बताना हां फिता जी मरी मामा ने पूछा आप मेरे लिए क्या कैल आए हैप पिताजी का सारा सामार पानी में डूबक्या पिताजी तुम्हें हर चीज घरिंगे ठीक है यहां बास में कोई अच्छा स्कूल नहीं ना इस लिए बच्चों को स्कूल भेजना चाहिए उन्हें स्कूल ने भेज़कर बहुत बड़ी गलती करते हैं पारो आजो चलो करते हैं स्कूल बच्चों अपारो यहां हो यहां बच्चों का पता जी मेरे साथ चलो क्या देख रहे है चलो अरे क्या हुआ इस वक्त इतनी तयारी के साथ कहा जा रहे हो अरे यार क्या बताऊं तुम्हें क्यों क्यों हो गया राज को समंदर में एक नाव डूप गई पता नहीं कहा की ना हो थी इसलिए देखने जा रहे हैं पोन करता हूं तुम्हें वहां पहुंचके बताता हूं जाओ जाओ बेटा पारो पिताजी आहें क्या मड़ी ने देखा ना उसी ने बताया अब तो तुम्हारे साथ रहेंगे ना अहां दीदी कितनी खुश है देखो तो सही जानते हो वह एक पाकिस्तानी था हमारा खंखार दुश्मन पर मैं भी पुराना खिलाड़ी हूं अच्छा मैं एक ताला लगा दिया फिर तो आर्मी वालों ने इसका कोई नाम भी रखा होगा दारा सिंग दारा सिंग कहकर बुलाते थे तो इसलिए आप फूल कर कुपा हो गया है गौरी मुझे सब बता चल गया है तुम्हारा पती मुंबई से आया है इस साल वो तेवार अपनी गौरी के साथ ही मनाएगा अरे अच्छी तरह से मनाओ अच्छा है घर में खीर वीर बनाओ और एगर थोड़ी खीर बच जाए तो मुझे भी खिलाओ मैं शाम को आऊंगा तुम्हारे पती से मिलने के लिए अरे इसकी चाल तो देखो अब तो यह दिखाई भी नहीं देती इसकी चाल से मेरी जाल निकलती है संबलकर रहना उसका आदमी घर में ही है म div आये काम माईने रखता है काम तो मैं भी करता हूँ और चल को रहा हूँ आप कैसे हैं जनालदन गरूप से हूँ रिटाइलड सुबबचार मेजर मैं के उसली की पारू के पिता जी आये हैं तो सोचा कि चलो चलकर मिल लेते हैं यह केरला की देशी दारू है कितम पक्कामाल मुंबई में नहीं मिलेगी आपके रहे हैं मीजर साब मैं शराब नहीं पीता अरे थोड़ी सी पीओ टेस्ट करो यह अरे यह हाथ से बनाई वी है कोई बात नह एक अब हम लोग इस बोतल का क्या करें करेंगे क्या पीएंगे नाचेंगे गाएंगे तो गाएगा नाचेंगा और मैं तुझे लाप मारूँगा मार दो साहब लेकिन नाचने तो दो बढ़ा आया नाचने गाने वाला पारो यहां से ऐसे इस तरह फारो इस तरफ से पकड़ना है पारो चल हमें जाना है अब सके साथ हूँ पारो पानी में बिल्कुल मत जाना हाँ सुनिए शाम को लोटते वक्त अकबाल ले आएंगी आराम से किशना इस तरह से कुछ नहीं कुछ नहीं यह तो खाली है कि अधियर है क्या इसमें सब गड़ड लग रहा है हिसाब है ऊपर नीचे तो होता है क्यां उदकिये साहब अरे यार मेरा दिमाग मत्खा इसके Ademásore Amy किसी ने कुछ भी नहीं कहया न तुम ने कुछ खाया न मैंने कुछ खाया और इसके बाड वी आहिव burg nyt país है मानगा डिमाग मत्कौ है क्या है है मत्या यह हो गए निन्यानवे हाँ रसी के कारखाने में खून एक रसी के कारखाने में लड़की से मालिक ने घलत बरताव किया तो वह खबर चोड़ कुछ दूसरी खबर नहीं पढ़ सकता केरल में बच्चियों को अगवा करने के मामले बहुत बढ़ गए एक चौकाने वाला मामला प्रदेश में सामने आया है कि भिखारियों का एक बहुत बढ़ा गैंग बच्चों को अगवा करके उन्हें भीक मागने के लिए लगा देता है अखबार में कोई अच्छी खबर नहीं है ऐसा तो नहीं कि तुम मन से ही बोले जा रहा है अब यहां जो छपाए वहीं बढ़ रहा हूं मैं तुझे ऐसी ही खबरे दिखती है मेरी क्या कलती है आप लोग इतना भी नहीं समझती चिंता करने की ज़रुवत नहीं भले ही यह यहां पर है लेकिन इसका मन वहां घर पर है इसका पती बहुत दिनों बाद आया है ना कुछ दिनों तक ऐसा ही चलेगा तुम्हें पता नहीं है इसका पती बाहु बली जैसा है इससे तो भगवान ही बचा बेचारी फूल सी गौरी रात को तुझे फोन करूगा उठा ले ना सथिया गया है बुद्धा लाओ देदी जो अ रखत ऱर बुझे तो इससे यह ऐसे यह ठीक है हाँ बढ़िया देखो मां पिताजी ने स्लेट खरीद के दिया है नाव में एक आदमी बेच रहा था स्लेट और चौक ले लिया पॉकेट में गिला नोट पड़ा था उसे सुखा के दे दिया कर दो कुछ भी हो जाएं लेकिन पढ़ाई बंद मत करना हूं कर दिया कर दो दो आरा है और है तर दिर दारा है है तर आज़े दो कर दो है हैं एक और दो आज़ा आज़े दो आप कौन है आपका नाम क्या है और यहां क्यों आये हैं नाम भूल गई क्या पारो का पिता डरो मत मैं किसी को तकलिफ देने के लिए नहीं आया हूं जैसे आया हूं वैसे ही चला भी जाओंगा हो सकता है कली चला जाओं वैसे एक बात पुछूं यह पारो के पिताजी पारो कभी अपने पिताजी से नहीं मिली है वो मुंबई में हैं कि लो अब खुद लिखो मां देखो मैंने पढ़ना सेख लिया समझदार बच्ची है सुबह सुबह सलेट लेकर आ गई परो चल आज पिताजी के साथ ही रहूंगी इन्हाने कहा है कि आज ये मुझे एबी सीदी लिखना सिखाएंगे इस रसी के काम में कितनी दिहारी मिलती है 50 रुपे खर्च करने के बाद भी 500 रुपे बच जाते हैं आप खाना बना कर रसी में रख दिया है खा लेजेगा पारो मैं जाती हूं हां अच्छी तरह से लिखो हां ज़रा दिखाओ ऐसे ऐसे लिखना है अरे सुनो गई मैं एक बात बताना चाहता हूं यहां इस तरह के रसी के कार खाने कई सारे हैं अगर मुझे टाइम पर डिलिवरी नहीं मिली तो मैं नेक्स्ट और नहीं दूँगा बाद में कोई बहाना मत बनाना यह बात मैं साफ साफ कहे देता हूं अरे सर मैंने जुबान दे दी तो बस दे दी मानता हूं बारिश और बाड़ की वज़े से जनवरी में थोड़ा लेट हो गया लेकिन इस बार मैं समय पर ही दे दूँगा आपको कमिशन का चेक मिल जाएगा पैसे दिलवा दीजे बहुत तकलीफ है तुम चेक और कमिशन की बात करके मेरी जुबान पर ताला लगा देते हो ठीक है भाई मिल जाएगा चलता हूं बहुत टेड़ा आदमी है अरे नहीं यह तो बस खाली दिखावा है इस दाम में इस आदमी को और कहां मिलेगा लेकिन हमारा समय ही खराफ से बोलेकर क्या मैं जारा बिजी हूँ बात में बुलाता हूं आमलेट चाकलेट आमलेट चाकलेट आमलेट चाकलेट मां मैंने पीताजी को यह खेल सिखाया है नहीं बस ऐसे ही अच्छा क्या है ना बेटिया आप तुम खेलो अरे अरे वो पत्तर वो पत्तर अच्छा यह लो पकड़ो बात मैं अरे वो पत्तर वो अरे आमलेट घुटनलों ीएम ऐान मैं जाम दोटनला है मैं उत कर गफ दो पत्तर वग़ो कि यह सब यह सब करने की क्या जरूरती मैं अब तुम्हारे लिए बोज बन गया हो ना कि मुझे तो ऐसा कभी महसूस नहीं होता कि मुझे तुम्हारे लिए बन गया हो ना कि मुझे तुम्हारे लिए। कि पारो उसे रख़ो हाथ कर जायगा बॉहाथ नहीं सुनती इस पारो कि पारो यहां वो पिताजी बुला रहे हैं किया है पिताजी पारो बेटी कि आधि जल्दी वापास आजाओंगा हमच जाए ना पिताजी लिए पारो पानी लेकर आई मैं इसे सभालूगा आप जाए पारो पारो आखोलो तो हुए दि अब हुए दिक अब कि कुछ नहीं होगा इस अब कर निंगे निंगे लेगे बिल्कुल नहीं जाए ऐस tough प्ताजी जाए देन इसटेए निंगे न में कोई दवाई है क्या हाँ नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे कहा ना पिदा जी कहीं नहीं जाएंगे लोग दवाई लेड़ो अच्छी बच्ची पिलो पिलो इससे जारा आराम करने दो हाँ जा आराम करने दो इसे प्यून से देओी है कि पिता जी चले जाएंगे क्या मां यह सब सोचना बंद करो और चुपचप सोचाओ कि अब कैसी है अब तो रिसी ठीक है उसे लगता है आप ही उसके बेता है क्योंकि उसने बच्पन से आज तक उनका चेहरा ही नहीं देखा अब तक क्योपकी इस खचवर घखना लगं में, ऑवन कर चेज़ नहीं दूब का के वार चेहरा पिताजी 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 phenomena a है इस है कि मैं यहीं परूं है यहीं परूं मेरी प्यारी-पच्ची मैं कही नहीं यहाऊँगा आराम से सोजाओ बिटी, सोजाओ, कहीं नहीं जाओगा, सोजाओ, कहा ना पिटाजी, कहीं नहीं जाओगे? कहीं जाओगे? कहीं जाओगे जाओगे सकनल किक अधूदी कान Damn कहीं ज्याओगा andar हुशें जाओगे जाओगे मपीशन थो फफसे कानी बियो। कर दो कि लॉज़े और कुछू हूँ कर आप रहा खरए सकती कर रहा हुट झाल झाल कि कौन है? सोचा था मैं मर के भूना। सोचा था मैं मर के भूना। काश ऐसा हो गया होता तो अच्छा ही होता मेरे जाने के बाद एक बच्ची के साथ जिन्दगी से जग कब तक अकेले लड़ती कोई तो सहारा चाहिए था ना है ना कभी कभी मैं सोचा करता था कि किस तरह से लोगों की जिन्दगियां बदल जाती है अब मैं भी उन्ही में आ गया हूँ सोचा नहीं था ऐसा होगा जब मैं जेल में था तब मुझे ऐसी बातें याद आती थी कि तो मोर मेरी बच्ची मेरा इंतजार कर रहे होंगे अंदर कौन है ये मैं नहीं पूछूँगा ऐसा करने से मेरा दर्द और बढ़ जाएगा बसे ही बार मुझे मेरी बच्ची की सूरत दिखा दो अंदर कर दो अंदर को बढ़ जाएगा सरा दो हो फैशाओ जये हे ओिय में बमोए हो श aniलो खिय ख हुआ है है September आए pizza नह सूर लखे लौई झाहाँ हुआ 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 जग०चक पंच कि क्या बात है बच्ची को लेकर बाहर बेटिया वह नहीं नहीं आ रहे थी इससे लिए बाहर आ गए मैं बाहर ही रोखता हूं यही ठीक रहेगा वैसे वे यह चोखट पार नहीं करने थी और आगे से करूंगा भी नहीं कि अज़ते हूं वोखता हूं कर दोता हूं को चक्टा है कि कि अक्राइब पूखते हैं को भी आगे हूं कि अज़ते हैं वेकर तो फे रहां को बाहर आगे यहां । कर दो कर दो कर दो है सिक चलोगे नहीं ए जचलोगे आपサ्र के है तो ओर आप doubts जो हुआ और अब गॉंस टेट डॉंग यह सिक थॉमस है सर यह सिक थॉमस का फोटो है सर जेनुक एस्टुडेंट है पीएश्डी भी की है संगठन प्रमुक के मरने के बाद इसने सारी जिम्बेदारी अपने कंधों पर ले रखी है इसका नेटवर्ग छत्यसगर तक सीमित नहीं है आ सुदेव सार यह सुदेव है ऐसे का राइट हेंड यह भी जीनु से है नेक्स्ट यह है रामा परसाद सर्य रामा परसाद ऐसे को यह सुदेव इन तीनों को ही तेलंगाना पुलिस ने अर्स किया था करेंड़ थो mobilize इसके है फिर दो रहां रग्यो चार दो शुलिय जीनुम वारत प्छू गुलिव तो एलो कि उख जो उख लो खेल तना झाला कि द wildlife एलो को जो कि आप झाला कि एलो कि जाप references एलो कि ओूटे खाने कुछorm में कौने दधेंडा! लो ग्रोरी चनाने हैं इसे permenerख एलो साह पुस्टर भारो पारी कर दूब जोब जो जो जुझा एंट दूवर की जुट्च एंट क्योट कर दो भेड़ वाल में फोलो अप, वाल में फोलो अप, बोव सर्रामा पिरसाद एंकाउंटर में मारा गया, फिर सुदेव और एसिक की बीश में थोड़ी एनबन हो गया मामला इंटरनेशनल और इंडस्ट्रियल सेक्योटी का होनी की वज़े से तेलंगाना पुलिस ने ये मामला हमें सौब दिया सन्योग से एक सस्पीशियस कॉल की वज़े से सुदेव को ट्रेस कर लिया गया लेकिन सुदेव देश छोड़ कर चला गया पर एसिक पर हमेशा पुलिस की नजर थी बट रिसेंटली सुदेव का किसी के पास कॉल आया सर मैं उसी प्यार हूँ ऐसे का अपनी प्लान के लिए जिस आदमी से मिला वो सुदेव की जान पहचान का था उस आदमी को नागा कोर के रास्ते में हम लोगों ने अरेस्ट किया ठीक से पढ़ना मैं आता हूँ अब तुम्हारा यहां रहना ठीक नहीं है समझ रहे हो ना वेनु भाई को पता चल गया है कल किसी भी तरह तुम्हारे लिए बोर्ट का इंतिजाम करवा दूंगा मैं समझ गया ना चलता हूँ ठीक है तुम तयार रहना पिता जी ओके गुड जाब सर वो एसिक नहीं है गौरी का पती खालेद है जिसके बारे में हमें शक्त था के वो मर गया है सेनी नाम के आदमी के खून के जुर्म में जेल में सजा काट रहा था वो सजा के बीच ही किसी ने उसकी बेल करवाई पुलिस रिकार्ड के मुताबिक उस समय ही खालेद ने ट्रेन से गिरकर खुदकुशी की थी ऐसी ख़बर मिली थी हमें सर खालित का जमानत में बाहर आने एक प्लान था सर और उसमें उसका साथ देने वाला विद्याकरण राम बनी था सर इस सब की वजय वही था सर आई फील सो फणी इस तरह तुम लोग के सामने खड़ाऊं वी डोंट फील इट सो फणी ओ मेरा वक्त बहुत कीमती है पता है ना रामानूज एसोसियेट वहां सुप्रीम कोट के सॉलिसेटर जेनरल से लेकर नीचे तक तकलीफ में पढ़ जाओगे उसकी चंता मत करो यह तो हमारा काम है अपको एक जानकारी देनी यह है और वो जानने के ऐद आप यहाँ से जा सकते हैं हमारी इंटर्न Spencer वो हमेशना आके खुली रखती है हमारा समन्द seat वो बंदर होता है न वो जब समन्दर की गहराईन आपने निकलता है तो उसका क्या होता है पता है न समंदर तो तुन्हें देखा होगा लेकिन उसके गहराई आज देखाता हूं अब जो अपना मुझ खोले गाया तोड़ना शूड़ करें सर प्लीज बताता हूं सर अमें साब साब बदाव विद्या करान राम वनी के बारे में कि अब कि कि वैसे मैं क्या बोल रहा हूं इस गुनेगार को सजा देना मेरे जैसे लोगों का काम है और उससे मुझे सुकून मिलता है और इन सब काम के लिए आउट अब दवे जाके मुझे ज्यादा पैसे मिलते हैं पैरोल पर छुडाना तो अलग बात है लेकिन बाकी काम में भी मेरा साथ चाहते हो तो तुम्हें कुछ और भी कर रहा होगा कितना होगा है उन्हां हूँ पिन्सोर बयसा आगा अब एगा अब एगा पिरों से आगा झाट भात प्रुशी कि नहीं मनें भारुekk भारुशी हाई अव ve यह जो खालिद है, वेर इस ही नाव? वी हैव एक्जक्ट इन्फॉरमेशन फ्रम दे जेल खालिद इस दिन पेरोल पे बाहर आया था, उसी दिन रेल्वे ट्रैक पर हमें एक बॉड़ी मिली थी बस इतना ही नहीं, उस बॉड़ी की हालत इतनी खराब थी, कि उसे पहचानना मुश्किल था कि यह आदनी कौन है जो बॉड़ी मिली वो खालिद की है, ऐसा अनुमान लगाया हमने इसका मतलब आपका यह अनुमान था, है ना, खालिदी मरा है, इसका कोई सुबूत नहीं है अनुमान ही लगा सकते हैं, लेकिन लोकल पुलिस ने तहकिकात की थी उनकी दी हुई रिपोर्ट के मताबिक, जेल सुपरिटेंडन के तौर पे मैं जो कर सकता था किया एक बास समझ में नहीं आई, आपके पास रेजिस्टर था, उसके बाद भी आपने चेक क्यों नहीं किया, आपको तो राइट्स है न, चलते हैं मैं रेटायर होने वाला हूँ, ऐसी जाच परताल करके मेरी बदनामी मत कीजिए खालिद को ढूड़ने के चक्कर में हमने पूरा इंडिया घूम लिया खालिद खालिद, हमें तुमसे कुछ सवालों का जवाब चाहिए गौरी के बारे में हमें तुमसे कुछ पूछना है जब तक मैं जिन्दा हूँ तब तक आपको सारे सवालों के जवाब मिलेंगे खालिद, हमें सब कुछ सच बताओ ठीक है सर खालिद की जिस दिन बेल हुई थी उसी रोज सेनई के आदमियों ने उसे बुरी तरह से जखमी करके जंगल से जाने वाले एक रेलवे ट्रैक पर फेक दिया था और वहीं पास में रहने वाले कुछ आदी वासियों ने जब खालिद को जखमी हालत में देखा तो उसे उठा कर अपने साथ ले आए और फिर उसके बाद उसका अपने तरीके से इलाज किया और उसकी जान बचाई ठीक उसी दिन पांच किलो मीटर की दूरी पर एक मजदूर आदमी आत्मत्या करके अपनी जान गवा चुका था उस आदमी की बॉड़ी को ही खालिद के नाम पर पुलिस रिकॉर्ड में दर् चला सर, ऐसे कैसे इन सब के बीच में आया, सर एंकाउंटर से बचकर ऐसे कपने किसी जिगरी दोस्ते मिलने के लिए एक बोट में जा रहा था, बीस समंदर में वो बोट एक हाथसे में जोग गई, उसकी भी सारी टीटेल्स हैं हमारे पास, सर, उदिया प्राणम, उसक बार का एडिटर और उसकी पतनी और सोशन थॉमस इन सभी पर हमारी टीम की पहनी नजर थी, खास कर इनके कॉल रिकॉर्ड्स पर ठीक, एक महीने पहले, सोशन थॉमस के नाम से खरीदा गया एक सिम कार्ड, उस सिम कार्ड को इस्तिमाल करने वाला शक्स था सुदामन, उस पर बार बार जो फोन आया करता था, उसमें सोशन के फॉरें नंबर की भी पूरी लिस्ट थी, साइबर सल की साहता से, उस नंबर क को ट्रेस करके सुदामन को हमने लोकेट कर लिया था, नया भारत के नाम से अखबार चला कर आप लोग जो भी काम कर रहे थे, वो सारे काम हमारे सर्विलांस के अंडर में है, आप लोग अपने पावर का गलत इस्तमाल करते हैं, पबलिक प्रोपर्टी को जो नुक्सान पह करता है, यह नहीं पता आपको, किसने भरपाई की आज तक, यह सिर्फ बोलने वाली बात है, अगर ज्यादा मूँ चलाओगी तो ठीक करना भी आता है, आप भी शान्त हो जाइए, यू हैव तो कोपरेट विद अस अरेस्ट करने के लिए आया है ना आप लोग, शाम होने क किसी रामो के पत्नी के नाम पर थी, और पेपर भी सारे उसी के नाम पर थे सर, उसी के पास रसी का कारखाना था, गोरी वहीं काम करती थी, ऐसी के अरेस्ट होने के बाद, गोरी को काम से निकाल दिया गया सर, लेकिन ये भी सच है कि ऐसी को गोरी बिल्कुल नहीं जानती सर हम यह जानके क्या करेंगे कि उसने जान बूच के किया है या अन्जाने में हमें उसे अरेस्ट करना चाहिए कि अब कॉल हर दुनिया के सामने में एक आतंकवादी ऐसे की पत्नी हूँ और पुलिस की नजरों में एक आतंकवादी को बना देने वाली एक गुन्हेगार अपने पती का विश्वास तोड़ने वाली एक पत्नी हूँ मैं एक विद्वा की जिन्दगी जी रही थी मैं सारा दिन यहाँ वहाँ दोड़ती हुई अपने पता की रहा देखने वाली बेटी के साथ हम अपनी जिन्दगी में खुश थे एक दिन अचानक से एक आदमी समंदर में बहता हुआ आया तो वो उसे ही अपना पिता मानने लगी उसकी खुशी देखकर मैं भी उससे नहीं कह पाई की ये तेरे पिता नहीं है मुझे नहीं पता था कि वो इनसान कौन है पारों की खुशिया देखकर मुझे ऐसा लगा कि वो आदमी मेरी बेटी की कि खुश्यार जीने का मकसद बनकर आया है कि जिसे में मरा हुआ समझती थी एक रात वो लॉट कर आ गया कि उस दिन मैं जीना ही नहीं जाती थी कि मैंने कोई गलती नहीं की मैं खूनी हूँ लेकिन मेरी वज़े से जो पकड़ा गया और जिसे सजा मिली है वो मेरे पती है किसी भी कोट के सामने मैं गुना कुबूल करके फिर चाहे मुझे उसके लिए कितनी भी बड़ी सजा मिले मैं कुबूल करने के लिए तैयार हूँ गौरी तुम ज़रा बाहर ठैरो हम बुलाते हैं सर खालिद ही गौरी का पती है ये तो क्लियर है और सेनाई का खून उसने किया है ये बात उसने खुद कुबूल की है ऐसी स्थिति में हम दोनों केस ओपन कर सकते हैं सर देखो एसाइटी के सामने गौरी एक आतिंकवादी नहीं है और इस मामले में उसके खिलाब हमारे पास किसी तरह का कोई सुबूत नहीं आइसक को उसने अंजाने में पना दी बस उसकी सिर्फ इतने सी ही गलती है सर ये खून का मामला है अगर किसी औरत के पास इज़द बचाने का कोई रास्ता नहों तो वो खून कर सकती है और यहीं सज भी है सौरी सर लेकिन गुनेगार को कोट ले जाकर पेश करना पुलीस का करताव्य है उसके लिए रहम खाने की जरूरत नहीं है अरेस्ट करते हैं जो सर गुनेगार को ढूंड कर उसके हाथ में हतकड़ी पहना नहीं हमारा काम नहीं है जब गुना होता है तब उनकी मांसिक्स्तिती और उनकी हाला हमें उसे भी देखना चाहिए वैसे भी आजकल Human Empowerment का जमाना है सर खुद की इज़त बचाने के लिए हथियार उठाने वाली कोई भी औरत हो कानून का काम उसको सजा देलाना नहीं बचाना होता है सर सबूत के अभाव में नजाने कितने गुनाहगार कानून के आँख में धूल जोग कर बच जाते हैं हमारा समाज भी उसी को अपमानित करता है जिसके साथ अन्याय हुआ है अकेली औरत का जीना कितना मुश्किल है यह तो आप जानते हैं एक बच्ची को बाप का साया देना चाहा गौरी का यही दोश है तो आपका क्या निर्ण है सर जैसा जोजफ ने कहा था ठीक वैसे ही हम गौरी को अरेस्ट करते हैं अगर सुबूत होते तो बट लेटर गो फ्री जिस उगरवादी एसी को पुलिस ने अरेस्ट किया था गौरी ने कुबूल किया है कि उसके साथ उसके संबंध थे लेकिन पुलिस ने गौरी को छोड़ दी वाइनर में जिस रतनाकर सेनाई का खून हुआ था उसकी खास खूनी गौरी नाम की उस शक्स को पुलिस ने छोड़ दिया है आखिर उसको किस बिनार पर छोड़ा गया है इन सवालों का जवाब पाने के लिए काफी बहस हो रही है अभी बताया गया कि गौरी बेगुना है इस बात के पुखता सबूत तो नहीं है लेकिन शतरंज के खेल में गौरी सिर्फ नाम के लिए गौरी नहीं बलकि उग्रवादी गौरी है उसके लिए सबूत की जरूत नहीं हालात किस तरह से गोले भाले इनसान को पदल कर रख देते हैं गौरी इसकी मिसाल है जिसकी जिन्दगी की शुरुआत यहां से होती है